ये कहानी हुनर के बारे में है। किसी गाँव में एक कुम्हार रहता था। वो कुम्हार मिट्टी के खिलौने और बर्तन बनाता था और उसे शहर में जाकर बेचता था। इस मिट्टी के खिलौने और बर्तन बेचकर जैसे तैसे उसका गुजारा चलता था। एक दिन उसकी बीवी ने उसे कहा कि अब तुम ये मिट्टी के और बर्तन बनाना बंद कर दो और शहर जाकर कोई नौकरी ढूंढ लो, क्योंकि अब इससे हमारा गुजारा नहीं होता है। कुम्हार को भी उसकी बीवी की बात सच लगने लगी और उसने ये काम छोड़ दिया और वो शहर जाकर नौकरी करने लगा। कुम्हार को मिट्टी के खिलौने बनाने का बहुत शौक था, लेकिन वो करता भी क्या। उसे हालात से मजबूर होकर नौकरी करनी पड़ रही थी, लेकिन अभी भी उसका मन मिट्टी के खिलौने बनाने का था। ऐसे समय बीतता गया। नौकरी में ज़्यादा पैसा मिल रहे थे और उनके हालत पहले से अच्छे होने लगे। कुम्हार और उनकी बीवी दोनों खुश थे क्योंकि अब उनका गुजारा अच्छे से हो रहा था। एक दिन कुम्हार शहर में जहाँ पर काम कर रहा था, वहाँ उस मालिक के बच्चे का जन्मदिन था। मालिक ने जन्मदिन पर पार्टी रखी थी और सभी को आमंत्रित भी किया था। सभी महँगे महँगे खिलौने लेकर आए। इस कुम्हार ने सोचा कि मैं मिट्टी का खिलौना बनाकर लेकर जाता हूँ, वैसे भी मेरा खिलौना कौन देखने वाला है। कुम्हार बच्चे के लिए मिट्टी का खिलौना लेकर गया। जब दावत खत्म हो गई तब कुम्हार ने बच्चे को तोहफे में अपना मिट्टी का खिलौना दिया। ये खिलौना देखकर सिर्फ़ मालिक का बच्चा ही नहीं पर सभी बच्चे बहुत खुश हो गए। सभी बच्चों को ये मिट्टी का खिलौना बहुत पसंद आया और दूसरे बच्चे भी जिद करने लगे कि हमें ऐसे ही खिलौने चाहिए। ये खिलौना कहाँ से लाए हो? तब कुम्हार हंसने लगा और कहा कि मालिक, ये कोई महँगा तोहफा नहीं है, मैंने इसे खुद बनाया है। गाँव में मैं मिट्टी के खिलौने और बर्तन बनाकर बेचता था और उसी में से हमारा गुजारा होता था, लेकिन उससे हमारा घर नहीं चलता था, इसलिए मैं यहाँ पर आपके घर नौकरी करने आया हूँ। मालिक कुम्हार की ये बात सुनकर हैरान हो जाते हैं और उसे पूछते हैं कि क्या तुम ऐसे और भी खिलौने बाकी बच्चों के लिए बना सकते हो? कुम्हार को खिलौने बनाने का बहुत शौक था, इसलिए उसने कहा, हाँ मालिक, मैं बना सकता हूँ। उसने सभी बच्चों के लिए शानदार रंग बेरंगी खिलौने बनाए। सभी उसके इस हुनर से बहुत खुश हो गए। मालिक ने सोचा कि मैं अब खिलौने का व्यापार ही शुरू कर देता हूँ और शहर में खिलौने बेचूँगा। मालिक ने बहुत जल्द उस कुम्हार को खिलौने बनाने के लिए काम पर रख दिया और इस खिलौने के व्यापार को बड़ा बना दिया। कुम्हार को मालिक ने हर महीने पहले से अच्छी तनख्वाह भी देना शुरू कर दिया और रहने के लिए एक अच्छा घर भी दे दिया। ये सब देखकर उस कुम्हार का परिवार बहुत खुश हो गया और कुम्हार को अपनी पसंद का काम भी मिल गया। अगर हमारे पास हुनर होता है तो हम कभी भी, किसी भी परिस्थिति में हमारे हुनर से अपना जीवन अच्छा बना सकते हैं। प्लीज़ आप मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करें।